नमस्कार, आमना सामना को स्वागत करुछि मु शक्ति साई मिश्र। आज आमना सामना आम सहित अछंती भारत सरकार सार ଓ ରସାୟନ ଏବଂ ଅକ୍ଷୟ ଶକ୍ତି ବିଭାଗର ରାଷ୍ଟ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ଭଗବନ୍ତ ଖୁବା। ତାଙ୍କ ସହିତ ଆମେ ଆମନା ସାମନା ହେବା। भगवंत जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Argus News में। आप दो दिन से Odisha में हैं, आप तालचेर गए थे और वहाँ पर जो तालचेर फर्टिलाइज़र लिमिटेड का काम अभी चल रहा है, आपने उसका रिव्यू किया, तो वो काम को लेकर, काम के प्रोग्रेस के लेकर आप कितने संतुष्ट हैं? जो टारगेट दिया गया था कि सितंबर 2026 तक वो कमीशनिंग होने का, तो वो हो जाएगा?
2024 सितंबर की जो हमारा लक्ष्य है, उस लक्ष्य को हम निश्चित रूप में तालचेर फैक्ट्री के अंदर हमने यूरिया उत्पादन करेंगे। और कोई प्रोजेक्ट जब काम चलता है तो समस्या तो आती है, लेकिन समस्या को पार करके हमको टारगेट होना है। उसी के लिए दो दिन महत्व समझ के मैंने सभी कॉन्ट्रैक्टर के साथ में, सभी हमारे इंजीनियरों के साथ में, सभी हमारा मैनेजमेंट के साथ में जो भी समस्या उन मीटिंग के अंदर कहना उचित लगेगा हमने सुना है। और सभी का विश्वास 2024 सितंबर को उससे पहला हम लोगों का उत्पादन चालू करेंगे, यह हमको विश्वास है।
ओके, जो टारगेट था उससे थोड़ा आगे चला गया ये 2026 का सितंबर। जो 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 हर्डल्स जी, जो हर्डल्स थे वो हर्डल्स अभी दूर हो गए।
छब्बीस नहीं, चौबीस चौबीस ही नहीं, वो थोड़ा सा कोरोना के कारण थोड़ा सा एक साल हमने उसको आगे चले गया है, लेकिन अभी 2024 में यहाँ की उत्पादन चालू हो जाएगी।
इस टीएफएल को लेकर वहाँ का जो स्थानीय लोग हैं उन्हें बहुत उम्मीद है, तो हम आपसे जानना चाहेंगे ये वो जो स्थानीय इलाका में रोज़गार का संभावना इसको लेकर कितना रहेगा, और ये जो वो तालचेर अनुगुल वो जो इलाका है अनडिवाइडेड ढेंकानाल डिस्ट्रिक्ट का जो है, तो वहाँ का जो लोगों का आर्थिक विकास इस प्रोजेक्ट के साथ कैसा जुड़ा हुआ है?
जब इतना बड़ा प्रोजेक्ट उस एरिया में आता है प्रत्यक्ष और परोक्ष वहाँ की जनता की उसका रोजगार का संभावना बढ़ जाती है और रोजगार मिलती भी है। और प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से भी कई चीज़ें वहीं की अर्थव्यवस्था में खूब उछाल आती है। और जो उम्मीदें नरेंद्र भाई मोदी जी के ऊपर वहाँ के लोगों ने रखा था, निश्चित रूप में वो उम्मीदें को पूरा होने के लिए बिल्कुल हो जाएगा। और जब ये चालू हो गए तो फिर ज़्यादा से ज़्यादा नौकरियाँ भी मिलेगी और रोज़गार भी मिलेगी अन्य वहाँ की स्थानीयों को। उसी के अलावा बहुत सारे कारोबार की करने का अवसर मिलती है वहाँ पे। तो निश्चित रूप से इतना बड़ा आने के बाद वहीं स्थानीय से लोगों के साथ में भी अन्य लोग तो काम करेंगे करेंगे, अन्य प्रदेश का Odisha का भी लोग भी काम करेंगे करेंगे। तो निश्चित रूप से कोई भी प्रोजेक्ट वहाँ के स्थानीयों को प्राथमिकता देते ही देते उससे मिलेगा।
हम देखेंगे तो Odisha एक कृषि प्रधान प्रांत है। ये यहाँ के 70% से ज़्यादा लोग एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड करते हैं। तो ये यहाँ यूरिया का प्रोडक्शन होगा इस प्रोजेक्ट के ज़रिए। तो हम जानना चाहेंगे कि Odisha के जो किसान हैं उन्हें ये प्रोजेक्ट के ज़रिए क्या फ़ायदा मिलने वाला है?
देखिए, यहाँ से उत्पाद होने से तुरंत यहाँ के Odisha के किसानों को यहाँ के उत्पादन का यूरिया मिलेगी। केवल Odisha क्यों नहीं, यहाँ के उत्पादन हुआ सो और अन्य प्रदेशों को भी किसानों को मिलेगी वो।
पूरा देश को फ़ायदा होने वाला है। प्रधानमंत्री जी ने जब आए थे तो प्रधानमंत्री जी ने ये, ये, वो, ये बताए थे कि इस प्रोजेक्ट के ज़रिए पूरा देश में हम खाद के मामले में आत्मनिर्भर होने जा रहे हैं। तो इस प्रोजेक्ट का रोल कैसा रहेगा पूरा देश को खाद जुगाने में?
देखिए, कांग्रेस सरकार के अंदर जो 5 एफसीआई का कारखाना बंद पड़े थे, माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी प्रधानमंत्री के पद संभालने के बाद 5 एफसीआई की फैक्ट्रियां जो बंद पड़ी थी उसको रिवाइव करने की निर्णय लिया। उसमें से एक तालचेर भी है, बरौनी है, सिंदरी है, गोरखपुर है और तेलंगाना में रामगुंडम है। तो ये सभी का क्षमता 12.7 लाख टन पर ईयर का क्षमता है। तो जितना आज के दिन में भारत यूरिया इंपोर्ट करती है तो इसके बराबर में ये 5 यूनिट की है। अभी 2 यूनिट चालू हो गया, और दो यूनिट आने वाला कई दिन महीने के अंदर चालू हो जाएगी। ये तलचर 2024 सितंबर से पहले चालू हो जाएगी। तो आत्मनिर्भर बनने का जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था, निश्चित रूप से ये आप पाँच के पाँच चालू होने के बाद भारत आत्मनिर्भर शत प्रतिशत यूरिया के अंदर हो जाएगी।
जी भगवान जी, ये बताया जा रहा है कि ये जो टीएफएल है ये देश का ऐसा पहला वो फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री होगा जिसमें कोल गैसिफिकेशन के टेक्नोलॉजी के ज़रिए वो यूरिया का प्रोडक्शन होगा। वो टेक्नोलॉजी कैसे फ़ायदेमंद होगा?
Odisha में coal mining, rich coal mining है और यहाँ की कोल के उत्पादन खपत भी की ज़रूरी रहती है और देश आत्मनिर्भर कोल के अंदर अगर इसमें हो गया तो यहाँ की उत्पादन की वह कोल इस कोल गैसिफिकेशन के माध्यम से, रॉ मटेरियल के माध्यम से गैस हो जाएगा, उस गैस से प्यूरिफिकेशन करके फिर यूरिया बनेगी। तो हमें गैस बाहर से लाने कोई ज़रूरत नहीं है। इसी के लिए ये वो टेक्नोलॉजी के माध्यम से यहाँ की माइनिंग का भी उपयोग हो और यूरिया की उत्पादन हो, इसी के कारण इसको कोल गैसिफिकेशन के टेक्नोलॉजी से इस तालचर प्लांट को हमने खड़ा कर रहे हैं।
बाकी जो एफसीआई के प्लांट है और ये प्लांट, उसमें टेक्नोलॉजी के हिसाब से अगर देखेंगे तो ये अलग कैसा है?
वो गैस बेस्ड है, वो सारे गैस बेस्ड है, ये कोल बेस्ड है, ताकि यहाँ पर कोल अबंडेंट मिलता है, तो उसी के लिए उसको उपयोगिता करने के लिए इसको कोल बेस्ड बनाया।
हम अगर देखेंगे ये जैसे हम बता रहे थे कि Odisha के लोग, खासकर वो अनुगुल तालचेर के लोग बहुत दिनों से इसके इंतज़ार में थे कब शुरू होगा। आखिर में आप जो बताए तो उनके लिए ज़रूर ये खुशी की बात है कि अगले साल ये शुरू होने जा रहा है, कमीशनिंग हो रहा है। तो हम देखेंगे कि जब यूपीए का गवर्नमेंट था 2013 में इसको लेकर एमओयू हुआ था, लेकिन यूपीए गवर्नमेंट चला गया, लेकिन ये शुरू नहीं हो पाया। फिर जब मोदी जी आए, प्रधानमंत्री बने, तो फिर इसका काम आगे बढ़ा। और ख़ासकर देखेंगे जो वहाँ के जो तालचेर मिट्टी के जो बेटे हैं धर्मेंद्र प्रधान जी, वो जब मंत्री बने तो वो इसे आगे बढ़ाने का काम किया। तो उनका रोल इसमें कैसा आप देखते हैं और उनका योगदान को अगर देखेंगे इस प्रोजेक्ट को आगे लेने में?
देखो, आदरणीय धर्मेंद्र प्रधान जी हमारा राष्ट्रीय नेता है और इस प्रदेश का सुपुत्र भी है और राष्ट्र राजकारण में उनका बहुत बड़ा योगदान भी है। जब सरकार में मंत्री बने और जिस क्षेत्र से उनका जन्म हुआ वही क्षेत्र में तालचेर की प्रोजेक्ट आ रही है, निश्चित रूप में उनका योगदान और उनका इस प्रोजेक्ट को यहाँ पे लाने के लिए उनका प्रभाव तो रहता ही रहता और आज भी उनका मार्गदर्शन ये प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंटेशन में मिलते ही रहता।
तो उनका योगदान इसी के अंदर है ही है।
आ, देखेंगे Odisha, जिसे मैं बता रहा था कि Odisha एक किसानों का राज्य है, ज़्यादातर लोग यहाँ कृषि के ऊपर निर्भर करते हैं। यहाँ खाद को लेकर, फर्टिलाइज़र को लेकर हर साल बहुत प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है उन्हें, क्योंकि यहाँ जो ब्लैक मार्केटिंग होता है यूरिया का, तो जो फिक्स्ड प्राइस है उससे दोगुने रेट पर उन्हें खरीदना पड़ता है, तो इसे लेकर वो खास परेशानी का सामना करते हैं। हम जानना चाहेंगे इस विभाग के मंत्री के नाते कि ये किस कारण हो रहा है, वो यूरिया की सप्लाई में कोई प्रॉब्लम है या यहाँ की लोकल गवर्नमेंट का मिसमैनेजमेंट के कारण ये सब होता है?
भारत सरकार नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में पिछले आठ साल से देश के किसानों को कहीं भी फर्टिलाइज़र किल्लत आने जैसा नहीं आने दिया और फर्टिलाइज़र पिछला दो साल से करीब दो दुगना तीन दुगना अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में रेट बढ़ा, लेकिन माननीय प्रधानमंत्री जी इस साल ढाई लाख करोड़ रुपया सब्सिडियाँ दे करके देश के किसानों को फर्टिलाइज़र की कीमत ज़्यादा न देना पड़े, सरकार को उसका भारी पड़ रहा है तो भी भारत के किसानों को वही तेरह सौ पचास में डीएपी, दो सौ छसठ में यूरिया आज भी दे रही है। एक एक बोरी के ऊपर करीब करीब ढाई हजार रुपया भारत सरकार उसके ऊपर सब्सिडी देती है, ये रेट मेंटेन करने के लिए किसानों को। और बात रही सप्लाई की, राज्य सरकार जितना भी मांग करती है उतनी ही मांग समय पर हमने पूरे के पूरे हम सप्लाई भी करते हैं, लेकिन राज्य सरकारों की कुछ नाकामयाबी की वजह से कभी सप्लाई मैनेजमेंट के अंदर उनका गड़बड़ी होकर के कभी किसानों को नहीं मिलता, तो वो राज्य सरकार के कारण होती है। आज भी Odisha के अंदर करीब करीब तीस प्रतिशत की हमारी सप्लाई यहाँ पर आज भी ओपनिंग बैलेंस मिलती है। तो भारत सरकार पिछले आठ साल से कहीं भी भारत के किसानों के लिए कोई प्रदेश के, नॉट ओनली Odisha, कोई प्रदेश के किसानों को हमने किल्लत होने नहीं दिया है। तो वो ब्लैक मार्केटिंग होती है, ज़्यादा रेट होती है, तो वो वहाँ की राज्य सरकार की जिम्मेदारी है।
ओके, तो इस इस किल्लत के पीछे
हम बार-बार राज्य सरकारों को चेतावनी भी देते हैं कि आपके राज्य में किसानों को किसी हालत में किल्लत न होने दे और कोई भी सेल करने वाले दुकानदार किसानों से ये नियमित कीमत से ज़्यादा न ले। और कभी-कभी हमारा ध्यान में आता है तो हम लोग उसको रेड भी करते हैं और केस भी करते हैं। तो हमने जितना हो सका भारत सरकार उसको, उसको कंट्रोल करने का प्रयास निरंतर जारी है हमारा।
लेकिन यहाँ जब किल्लत होता है, जब किसानों को नहीं मिलता है फर्टिलाइज़र, तो जब वो आंदोलन में आते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, तो यहाँ के सरकार बताते हैं कि केंद्र की ओर से सप्लाई नहीं हो रहा है, नहीं मिल रहा है, तो इसके लिए किल्लत है।
नहीं, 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 ये सरासर झूठ बोल रहा है राज्य सरकार। कभी हमने इनका सप्लाई में हमें कोई कमी नहीं किया। उनका नाकामयाबी हमारे ऊपर थोपने के उनका प्रयास है और उसको मैं खंडन करता हूँ। और Odisha के किसानों को मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि मोदी जी का सरकार किसानों के हित का सरकार है और किसान जितने भी मांगे उर्वरक यानी फर्टिलाइज़र हम पूरा करने में सक्षम हमने किया है और आगे भी हम करते रहेंगे। और किसी को भी ज़्यादा रेट देने का कोई ज़रूरी नहीं है। आपको हर दुकान के अंदर आपका मांग की फर्टिलाइज़र आपको मिल जाएगा।
भगवान जी, आपका जो दूसरा डिपार्टमेंट है न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी, उसके बारे में थोड़ा चर्चा करेंगे। हम देखेंगे तो जब से आपका सरकार सत्ता में आया है केंद्र में, तो रिन्यूएबल एनर्जी पर ज़्यादा फोकस दिया गया है और वो ग्राफ भी बढ़ा है, यूज भी बहुत बढ़ा है पहले से मुकाबले। लेकिन हम Odisha का बात करेंगे तो नेशनल एवरेज से Odisha पूरा देश जिस हिसाब से आगे बढ़ रहा है रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर, Odisha उसी हिसाब से नहीं बढ़ पाया है। आपका प्रांत देखिए, आपका प्रदेश कर्नाटक आज नंबर वन पर है और बाकी हम पड़ोसी आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, गुजरात, कोई कई राज्य हैं जो बहुत अच्छा कर रहे हैं, लेकिन Odisha में ये आगे नहीं बढ़ पा रहा है सोलार एनर्जी को लेकर। इसके पीछे क्या कारण आप देखते हैं?
देखिए, सोलार की पॉलिसी पूरा देश के लिए है और इन्वेस्टर्स उस प्रदेशों को उन्होंने चुना है, लेकिन अभी हमको 2030 तक रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर 500 गीगावाट की हमें लक्ष्य प्राप्त करना है। तो अभी आने वाले दिनों में बहुत संभावना है। अभी हम इस प्रदेश का उद्योगपतियों को हम विनती करेंगे कि सोलार पार्क्स बनाना और सोलार यूनिट सेटअप करना आप Odisha चुनिए और जो भी भारत सरकार से मदद चाहिए हम लोग विशेष करके Odisha को हम सब हम समर्थन मतलब सपोर्ट करेंगे।
ओके, ये आ, इसके पीछे आपको क्या कारण लगता है? बाकी प्रदेशों में अगर ग्रो कर रहा है तो Odisha इस क्षेत्र में पीछे पड़ जाने के पीछे क्या?
नहीं, वो क्या है, उद्योग जगत के लोग जिस प्रदेश में उनको आसानी से ज़मीन मिले, सस्ता में मिले और उनका इन्वेस्टमेंट सेफ रहे, ऐसा उनका विचार रहता है। और यहाँ भी आगे आगे आने वाले दिनों में इस प्रदेश में भी वो यूनिट्स आ जाएंगे, समस्या कोई नहीं।
हम अगर देखेंगे तो ये जो अभी सिर्फ आप उद्योग के बारे में बता रहे थे, लेकिन डोमेस्टिक में जो आम लोग हैं वो भी, अ, उनके अंदर भी ये खास Odisha हम देखेंगे एक साइक्लोन प्रोन स्टेट है जहाँ पर हर साल साइक्लोन आता है, बिजली चला जाता है, कई दिनों तक बिजली नहीं आता है। तो ये ज़्यादा डिपेंडेबल है रिन्यूएबल एनर्जी पर, लेकिन उसी हिसाब से लोगों के पास आज तक नहीं पहुंच पाया है। मेरा, अ, जानने का मतलब ये है कि भारत सरकार जो स्कीम है वो कैसे लोगों के पास पहुंचे, उसका सुविधा कैसे ये ले पाए।
देखिए, रूफटॉप सोलार हर घर पर सोलार लगा सकते हैं, तो भारत सरकार उस पर 40% सब्सिडी देती है। किसान अपना खेत में सोलार पंप से अगर लगाई देती है तो 60% सब्सिडी मिलेगा। और किसान एक समूह के रूप में अगर लगा करके सारे सम, किसान के समूह को उस सोलार के उत्पादन करके खुद भी उपयोग करे और जो एक्स्ट्रा जनरेशन होती है वो राज्य सरकार को भी उसका सेल करे। ऐसे अनेक योजना ऑलरेडी भारत सरकार की योजना लागू है। और Odisha की किसानों को मैं विनती करता हूँ कि ये सारे योजनाओं का लाभ उठाने के लिए आप खड़े उतर रहिए। और ऑलरेडी हम लोग बहुत प्रचार भी कर रहे हैं और उस रूफटॉप सोलर भी हम बहुत प्रचार कर रहे हैं। धीरे धीरे लोग आने, आगे आने लगे हैं, तो निश्चित रूप से आने वाले दिनों में उसका उपयोग इस प्रदेश का महाजनताओं को भी मिलेगा।
आखिर में आपसे कर्नाटक के राजनीति के बारे में थोड़ा चर्चा करेंगे। कर्नाटक में अगले साल चुनाव होने वाला है विधानसभा का और एक साल से भी कम का वक्त रह गया है। तो हम, आ, आज जैसा बीजेपी को खा-, आ, लेकर अगर स्थिति देखें कर्नाटक में, तो अगले जो चुनाव में बीजेपी खुद के दम पर वहाँ सरकार बनाने की स्थिति में है और क्लियर मेजोरिटी के साथ वहाँ बीजेपी सरकार बना सकती है अगली बार।
पिछले 3 साल से हमारे मुख्यमंत्री ने बहुत अच्छा काम किया है और लोगों के बीच जा कर के काम किया है, उसका लाभ लोगों को पहुंचा है। और भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश के अंदर संगठन बड़ी मजबूत है।
कांग्रेस के अंदर कोई आपस में तालमेल नहीं है और मोदी जी सरकार की लाभ हर प्रदेश को भी मिला है और कर्नाटक जनता को भी मिली है। हमारे पास मोदी जी भी है, तो इसके कारण हमारा लक्ष्य 140 सीट की दृष्टि रख करके हमारा संगठन, हमारा सरकार, हमारा कार्यकर्ता पूरे लगे हुए। निश्चित रूप में 2023 की हमारा विधानसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी खुद के बलबूते के ऊपर वेरी क्लियर मेजॉरिटी के साथ में हम सरकार बनाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं। और कांग्रेस उस प्रदेश में भी दिन ब दिन सिकुड़ता जा रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं।
हाल ही में एक National news channel के तरफ से जो ओपिनियन पोल किया गया था, तो उसमें दिखाया गया कि ये अभी का अगर अभी अगर चुनाव होता है, अभी का जो स्थिति है उसी हिसाब से अगर देखेंगे तो कर्नाटक में कांग्रेस बीजेपी से आगे निकल जाता है सीट के हिसाब से। बीजेपी को 85 सीट मिलता है, इंडिया टीवी का जो सर्वे का ओपिनियन पोल का जो रिजल्ट आया था।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का परिणाम कई बार ऐसे ओपिनियन पोल को हमने पीछे डाल के हमें आगे आए सो है और कर्नाटक में यही होने वाला है। जो आज ओपिनियन पोल में आपने शीट दिखाया वो सरासर हम लोग उसको पार करके जो हमारा प्योर मेजॉरिटी जो है, क्लियर मेजॉरिटी, उसको हम पार कर लेंगे।
लेकिन पिछले चुनाव के जो जैसे अनुभव थे, अगर वहाँ हमेशा जेडीएस वो जिस पार्टी के साथ चला जाता है उस पार्टी को सत्ता मिलता है, और अगर पहले ऐसा कुछ संभावना होती है कि जेडीएस और कांग्रेस एक साथ चले आए तो बीजेपी के लिए मुश्किल तो मुश्किल नहीं होगा बीजेपी।
हमारे लिए कोई फर्क फर्क नहीं पड़ेगा। वो अलग-अलग लड़ने से भी एक ही है और एक साथ लड़ने से भी एक ही है। वो एक का बी टाइम एक है, एक का बी टाइम एक है, ऐसा होकर के हमें कोई फर्क पड़ने वाला नहीं।
ओके, तो आप ये समझते हैं कि कंफर्टेबल होगा बीजेपी के लिए?
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। भारतीय जनता पार्टी फिर से एक बार कंफर्टेबल मेजॉरिटी के साथ में कर्नाटक में हम सरकार बनाएंगे।
ओके, आप Odisha को लेकर आपका क्या अनुभव है? आप यहाँ दो दिन में है, लोगों से भी मिले होंगे, तो यहाँ का माहौल आप कैसे देखते हैं? बीजेपी को लेकर आप क्या क्या सोचते हैं?
नहीं, देखिए, देश के अंदर ही मोदी जी का एक प्रभाव से और देश के प्रतीक हर नागरिक के अंदर अभी अभिमान जागा है और आने वाले दिनों में भारतीय जनता पार्टी Odisha के अंदर बहुत अच्छा परफॉर्म करेगी। और ये प्रादेशिक पार्टियां वो प्रदेश का हित हो या देश का हित हो, उनका मुद्दा ज़्यादा नहीं रहता है। और आम नागरिक को लग रहा है कि अभी देश का सुरक्षा, देश का समृद्धि, प्रदेश का सुरक्षा, प्रदेश, प्रदेश का समृद्धि के साथ में मेरा समृद्धि जुड़ा हुआ है, मेरा सुरक्षा जुड़ा हुआ है। तो ये एकमात्र ये सारों को भावनाओं को अगर, अ, पूर्ति करनी है तो भारतीय जनता पार्टी एकमात्र राजनीतिक पार्टी है। तो इसी के लिए Odisha की आम नागरिक भी भारतीय जनता पार्टी के साथ आने वाले दिनों में बहुत बड़ा पैमाने पर जुड़ जाएंगे।
ओके, अ, तो 2026 का जो आम चुनाव होने वाला है उसको लेकर के आगे वो दो टर्म तो हो गया आपके सरकार का, और तीसरा टर्म के लिए
लोग मन बना चुका है 2024 में फिर से एक बार 2019 से ज़्यादा मोदी जी को सीट जिता के देने के लिए। ये आम लोगों में ऑलरेडी डिसाइडेड है। ऐसा कभी देश का राजनीति के अंदर कोई पार्टी के प्रति ऐसा हुआ नहीं है। 2024 निश्चित रूप से 2019 से ज़्यादा सीट लेकर के फिर से एक बार मोदी जी का नेतृत्व में फिर सरकार बनेगी।
ओके, बहुत बहुत धन्यवाद भगवंत जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, बहुत महत्वपूर्ण मुद्दों पर बात करने के लिए।
धन्यवाद, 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 धन्यवाद सर, सभी वीक्षकों को मेरा धन्यवाद।
तो आम सहित ଥିଲେ केंद्रमंत्री भगवंत खुबा जी, आम सहित कथा होते आमना सामना। तो समय होइछि आमना सामना को आज एठी रखिबा, पुणी आसंता सप्ताह एभଳି ଆଉ ଜଣେ ଚର୍ଚ୍ଚିତ ଚେହେରାଙ୍କ ସହ ଆମେ ଆମନା ସାମନା ହେବା। ବିଦାୟ ଦିଅନ୍ତୁ, ନମସ୍କାର।